नमुश्कार, Welcome to my channel, मैं हूँ मनीशा, दोस्तों आज हम आपको माता लक्षमी का पूजन के त्यारी बताऊंगे, क्योंकि यह महालक्षमी पूजन है, तो बहुत जादा वेधिवर त्यारी करनी पड़ती है, और जैसा कि माता लक्षमी को बहुत जादा बैगो पसंद है, तो उसी प्रकार से सबी चीजे आपको त्यारी करनी पूजन है, तो मैंने यहाँ पर पर कुछ तयारी बड़के रखी हुई है, जो आपके साथ शेयर करना चाहते है, तो चलिया यह देखते हैं कि कि इंकी चीजों की आशकता होती है, माता लक्षमी के पूजन में, और यह महा तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं तो चलिए थे हैं कि हमने क्या-क्वा यहां पर तैयारी करिए जैसर कि इस सबीद्धे शोला लगती हैं तो मैंने यहां पे सोला हर चीजें ली और बहुत सारे लोगों का कुश्यन भी था कि इसलिए पर इसलिए वीडियो बनाई है आपके साथ में कि आपको समझ में आ सके कि कैसे क्या चीजे त्यारी करने पड़ती है तो चली हम कैम्रा को थोड़ा सा नीचे करते हैं जीसे आपको सारी चीजे दिखा ही पड़े दूस्तों जैसा कि आप देख सहते हैं कि हमें यहाँ पर अंपिया हяж है और अभी इस पर हमने पान का पत्ता लगा के प्रतिमा से उढरा नहीं है। उसक्ते हैं भीलक्षमा का। जल वरस रहा है यही वाली प्रतिमा का पूजन माता महालक्ष्मी के पूजन में किया जाता है तो मैं आपको पास से दिखा देती हूँ कि यह देख सकते हैं इस तरह की प्रतिमा है और ऐसे ही बैठी हुई लक्ष्मी माता का पूजन करना चाहिए तो यहां पर इस तरीके से अगर कोँड़ा किसा नहीं दिपके अबगा की दिदा कीज़ सूल्सक्रार कोया है बहुत सारे लोगों का प्राइब कर देखा लिए यह से क्रोस्क्रा आप्ति घुलते हैं बहुत सरह साथ हैं तो से सिंगल बतियां जो आती हैं यहां पे इस तरह से आप लगाएं तो चाहें जैसे आप पूजा करें आपके इक्षा लेकिन यह क्रॉस बत्ती जादा सूप मातल लक्षमी के पूजन में दूसकुर जैसे मैंने यहां पे इपनाया हुआ है तो आपको दिखाना चाहते हूं कि इस तरह से मिट्टी के दिये बना सकते हैं तो आप मिट्टी के दिये भी ले सकते हैं लेकिन माहालक्षमी पूजन में हम लोग बहुत जादा सावधानी बरते हैं यूगि मातलक्षमी को प्रसंद करना होता है मातलक्षमी की कृपा हम पे बनी रहे तो कोई भी त्रोटी ना हो इस बार का हमेश द्यान बशिए तो यह हो गया और मुझने यहां पे स्वास्थिक का निसान बनाया है यह सफेज चावल से अब बनाइए नहीं पुजन में लाल गुलाब का पुष्पमाल को अर्पिक किया जाता है इसलिए अभी मुझे मिला नहीं है मैं यहां पर फूल करें हूं यह गुलाब के फूलों की माला है यह देख सकते हैं यह इस तरही के से पई बस सबी चीजह सोला लगती है या फिर एक माना को आप माता को पहले इसे तरीकर से सोला बारे आपका सोला भारी और इसी तरीके से सोला दिपकों का होता है आप जब आर्थी करना होगा तो यह सारे दिपक हमें एक फ्लेप में रख लेंगे और उसके बाद माता की आर्थी करेंगे आप देख सकते हैं मा के पूजन में पीली चावल का अक्षत जरूरी होता है तो आप थोड़े से चावल धो के और उसे हल्का सा हल्दी से कलर कर लेंगे कर अब में खोल फूली या पीलव के लिए माटा की पूजन में पूजन में पीले चावल में अपक़ से मातच के पूजन होता है अक्षत के रूप में प्रियोब करेंगी और यह थोड़े से कुम कुम है यानने की गंती है पूजा के लिए हमें चाहिए दूपत्ती और दीपक प्रजुलित करने के लिए यह माचेस चाहिए और यहां पे मैंने बिल-पत्र लिया है माता को बेल-पत्र बहुत पसंद है तो इसलिए awards के पूजन में बेल-पत्र और कपूर का प्रियोग अवस्य करना चाहिए तो यह आप देख सकते हैं इस तरीके से बेल पत्र है और यह गनपती जी के लिए दूरुबा घास और समी का पत्र है अभी हम गनपती जी आपको बना के दिखाएंगे कि हम कैसे गनपती जी अपने घर में अस्थापित करना होता है अरे कि यहां पर इतना आपको लेना है यह मौली है कोई कोई से कलाई नारा बोलते हैं या फिर मौली ले लिजी यह माता के मंत्रों का उच्चारण करते हुए जो सोला गाठे मैंने आपको लगाने के लिए बताया था इनी को आपको गाठ लगाना है इसमें सोला और सोला अब भी हम आपको पूजन करते समय यह सारी चीज़ें आपको अवश्य बताएंगे अभी आप सामागरी देख सकते हैं और यह कलश में अंदर डालने के लिए क्योंकि खाली कलश रखा नहीं जाता है जल के साथ में यह सारी चीज़ें आपको डालने होती हैं तो पहले आपको कलश बना लिजे उसके गले में एक मौली लपेटना होता है और उसमें सौस्तिक बनाना होता है और उसके अंदर एक सुपारी एक हल्दी की गाट और यह एक सिक्का और एक दूरबा घास थोड़ से छोड़ी आफियार करना होता है और नारियल के साथ में यह अर्पिक करेंगे नारियल में आप सीधा नारियल आप सीधा नारियल पर खालाएं इस प्रिप्ट करेंगे यह इए एक नारियल प्रशाद के लिए हैं जलाने के लिए देपक जैसे कि मैंने बताया सभी चीजें चड़ाने के बाद जब हम मुख शुद्धी करते हैं उसके लिए हमें हर चीजें 16 चाहिए यहां पर देख सकते हैं मैंने यह लॉंग रखी हुई है इसमें 16 लॉंग लेकर मां को अरपिक करे सब्सक्राइब देख सकते हैं डंडी वाला पान है जो भगवान के पूजा में इस्तिमाल किया जाता है इसी पान का और यह सोला हल्दी की कांटी है तो आपको बताना चाहते हैं कि जैसे कि माता लक्ष्मी के पूजन में सोने और चांदी का विशेश महत होता है तो सबी ल स्ब्सक्राइब एल्दी का प्रीयोक कर सकते हैं तो यहाँ पे मैंने 16 हल्दी की गांटी लें है यह वीं सुने सुरुख होती है तो इसलिए तो इसलिए घ्राइब भूग लगाने के लिए यहाँ पे यह मिठाया लिए है इसको भी आपको सूले टुक्ड़िमे कर लेना ज पसंद है आप देख सकते हैं यहां पे 16 अता है तो जैसा कि इश्वर यानि भगवान के पूजन में को भी कटा फल इस्तेमाल नहीं करते आप इस तरह से ले सकते हैं छोटे-छोटे आप चूज कर लेजे और 16 होनी चाहिए यह यहां पर मातविक चुनिया है यह एकर करने आपके देख सकते हैं वां यहां के लिए है सारी सुझे तो यहे आपको बता हैं यह सारी सूप में भरके रखनी होती इसे सजाएंगे और सारी समागरी शुहार की 16 चीजें इसमें रखी जाती है और इसमें फूलो की माला भी रखी जाती है और मिठाइयां भी खीर पूरी यानि सारी चीजें आपको इसमें रखनी पड़ती है तो मैंने आपको एक चुन्नी और पान्सो पारी लॉंग इलाची आदी सभी यह जो हम चड़ाएंगे वही बाद में सूप में रख देंगे और एक मातर नानी को पहनाने के लिए अलग सी चुन्री मनली है यह आप देख सकते हैं यह दूसरी चुन्री है जो कि हम मां को पहनाएंगे अभी पूजा परते समय और यह मां को भूग लगाने के लिए खीर है आप देख सकते हैं केसर वाली खीर है और उसकी साथ पूरिया ह कितनी पुरियों का हमें भोग लगाना है तो देख सकते हैं एक इस तरह से सुला पुरियों के साथ में आपकमा को भोग लगाएं तो सबी चीजें दोस्तों इस तो दोस्तों सारी चीजें मैंने बाहर निकाल ली है तो अब हम आपको एक एक चीजें दिखाएंगे कि क्या के चीजें सोला होती है यह इस तरह से आपको सूप लेनक है उसमें सभी चीजें पहले आपको सोला रखते ही है तो हम इससे शुरू करते हैं जोसे कि यह सोला ओयल है यह पूरा बारा का प्राटिट है और इसके साथ 6 और रखना है यह इस तरह से और इसी तरह से यह कंगी एक दर्जिन पूरा है और उसके साथ लिए यह महिंदी का पैकेट है वो शेट करके आप रख लो इस तरह से इसमें कि एक दूसरे से गीरे में यह आलता है यहां पर लगाना है यहां पर चूड़ी लेगी है तो इसके स्थान के आप सोला दर्जन भी कर सकते हैं जिसके मैंने यहां पर से खोला ही चूड़ा ले रखे यह बिंदी है इसमें यह इस तरीके से जिवाली बिंडिया है यह भी हमारी सोला फीस है जैसे कि सबी लोग रिबन लगाते हैं तो रिबन अभी मैंने नहीं लिया क्योंकि ज्यादा को यूज नहीं करता है तो ऐसी चीज देनी चाहिए कि जो यूज कर सके कोई यह काजल है दल भी है यहां पे यहाँ जब कोई खोली है इस तरीके से तो मैंने जहां तक हो सकी रेड और पिंग कलर की लिभी है यहां पर यहां पर इस तरह के से हैं अलाग अला कलर के हैं पिंक है रेड है मरून है यहां पर यह मिरर है शीशा देख सकते हैं यह तुरा चेड और पाथ यह दरजन इसमें तक हूँ आई मैंने सभी देड़े दरजन के रहता है तो जो बच्ची रती में नौराती पर माता दुरुगा को चड़ाती हूँ यह रेड सेड में ही मेरे नेल पेंट है सभी रेड है आप देख सकते हैं कि माता के पूजन में लाल रंग का जादा महत्त होता है तो आपको कोशिश करने है कि सभी चीज़े रेड होनी चाहिए आपकी लाल है और यह इत्र है यह स्रंगार में बहुत प्रमुक भूमिका निभाते हैं और गुलाव का इत्र माता लक्ष्मी को बहुत पसंद होता है कि मैंने यहां पर मैंने यह लिया हुआ है यह संदूर है कि लिव्यया है तो इस तरीके से सभी चीज़े आपको सोला रखनी होती है तो मैंने सभी कि चीज़े से लिए और यह दह जाए है पूरा आपका भर जाता है सरंगार से जगई नहीं रहती है आपको बहुत अच्छे से इसको सेट करना पड़ता है और सभी चीजे आप इसमें सरंगार की सोला चीजे रखके और एक दूसरा सूप इस तरीके से इस पर आप रख सकते हैं और रखने के बाद एक बर जब सूप बहुत अच्छा थीज दूसरे दिन सुबह में जब आप अग्वान मतालक्षमी का मंदिर में देना चाहिए आपके आसपास कहीं भी मतालक्षमी का मंदिर हो या फिर लक्षमी नराण मंदिर हो पहां पर आप यह लगा के दे सकते हैं मतालक्षमी के मंत्रों का मतालक्षमी का मंत्र है जसी कि मैंने वीडियो में आपको दिया हूँ है पूजन में स्क्रेंग पर लिखकर आप समझ पाएंगे और यह है हमन समागरी बनाने की विधी मैंने आपको अल्रटी दी है माता दुर्गा के पूजन में कैसे हम हमन समागरी बनाएं या किसी भी पूजा के लिए तो बिद्वत तरीके से मैंने बनाया और यह एक वर्स का बना हुआ है आप देख सकते बहुत मैंने बहुत अच्छी चीजे इसमें डाली है और इसकी पूरी विधी मैंने आपको दिविस्तार पूर्वक दी है आप प्लीज उसे चेकाउट आवर से करिएगा और माता की पूजन के लिए आपको देशी घी लेना चाहिए गाय के सुद्द भी तो मैंने यहां पर यहां करें चीजन के लिए और सुक्तम का पाठ भी है और लक्ष्मी स्थ्रोत भी है तो इस तरह से आप कोई भी चीजें इसमें से पढ़ें और माता लक्ष्मी को प्रसंद करें और बात में आरती करें और दक्षन अवस्ते चड़ाना होता है तो मैं आपको दिखाना चाहती है करना चाहिए अपनी मनुकामना बोलनी चाहिए और माता से छहमा मागनी चाहिए तो यह थी सुक्ष्म बिदी मैंने आपको औरल तरीके से बताई है दोस्तों यह सारी चीजे मैंने आपको दिखा दी है यह सोला सामागरी सरंगार की है और माता का भोग है फल है और तामबूल और दक्षणा और यह मा की चौकी है आप देख सकते हैं मैंने जहां पर माता के लिए चौकी लगाई है और मा के लिए एपन बनाया है यह सभी का बहुत जादा कमेंट था कि मेडम एपन कैसे बनाते हैं यह है एपन चावल को भीको कर उसमें थोड़ी सी हल्दी मिलाकी सो पे सब्सक्राइब ग्राइब कर लिए पेस्ट बनाके हल्दी मिलाके यह पंट तैयार कर सकते हैं इसी आपन से हम सूप को सजाएंगे और माता की पूजन में सर्प्रतम अपन का ही प्रयोग किया जाता है ऐसा माना जाता है कि चावल और हल्दी का मिक्स जो आपन होता है माता लक्षमी इससे बहुत ज्यादा प्रसंद होती हैं तो यह अपन का प्रयोग वस्य आप करें और यहां पर देख सकते हैं दाहिनी तरफ यह दीपक है एक यह एक दीपक प्रजुलित करके रखना चाहिए उसके बाद यह 16 दीपकों से आर्थी करना चाहिए तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आपको हमारी तयारी पसंद आएगी और आपको समझ में भी आ गया होगा कि हमें किस तरीके से मातारानी के पूजन की तयारी करना चाहिए और क्या क्या किस तरीके से करना चाहिए तो यह थी जानकारी महालक्षमी पूजन की कि हम इसका तैयारी कैसे करें और दोस्तों पूजा कैसे की जाती है हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे जानकारी आपको थोड़ी से भी हल्पुल लगे तो प्लीज माई वीडियो को लाइक करें शियर करें सब्सक्राइ जरूर करें ने वीडियो के लिए थैंक यू